नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि क्लास नाइन्थ की NCERT है, इसमें चैप्टर चल रहा है पॉलिनोमियल्स, एक्सरसाइज है 2.5। इसमें से कुछ क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके हैं पिछले वीडियोस में। आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के जाएंगे, वहां आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। देखिए यहाँ पर क्या है कि क्वेश्चन नंबर सिक्स को हमें यहाँ सॉल्व करना है। जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसमें आपको एक पैटर्न दिया गया है। देखिए ये एक पैटर्न है, यहाँ पर ये चीज़ हमें यहाँ पर दी गई है। इसे कहा गया है कि निम्नलिखित घनों को प्रसारित कीजिए, यानी क्यूब को हमें जो है एक्सपेंड करना है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ अगर हम आपको एक सिंपल लैंग्वेज में बताएं तो ए प्लस बी का होल अप क्यूब होता है। ये एक फार्मूला आप सभी ने पढ़ रखा है छोटी क्लास से। इसी फार्मूले के अकॉर्डिंग इस चीज़ को ओपन कर देना है। तो इस फार्मूले को आप जानते हैं, अगर हम लिखना चाहें तो हम आसानी से इसको लिख सकते हैं। देखिए तो हमने जो यहाँ पर लिखा है उस चीज़ को समझना है। देखिए सबसे पहले हम लिख देते हैं ए प्लस बी का होल अप क्यूब। तो इसको हम एक्सपेंड करते हैं। इस इसको एक्सपेंड करने पर आप जानते हैं क्या मिलता है। तो इससे सबसे पहले जब एक्सपेंड करेंगे तो आपको देखिए क्या मिलेगा। यहाँ यहाँ मिलेगा A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. ये चीज़ आपको यहाँ मिलती है। अगर इसको आप अनदर फॉर्म में लिखना चाहें तो A cube plus B cube plus three A B A plus B, इस प्रकार इसको हम यहाँ आसानी से लिख सकते हैं। ये चीज़ यहाँ पर होती है। तो ये प्लस के लिए होता है। अगर माइनस के लिए लिखना हो तो हम माइनस के लिए भी समझ सकते हैं। आप ये बखूबी फार्मूले जानते हैं, बस चेंजेस कहाँ हो जाएगा, जहाँ जहाँ पर प्लस है उस जगह पर यहाँ पर माइनस हो जाएगा, सभी जगह पर, बस केवल एक जगह को छोड़कर बाकी सारी जगह पर आप कहेंगे तो इस वाले पोर्शन में ऊपर वाले में माइनस हो जाएगा, यहाँ तो हर जगह पर ही माइनस हो जाएगा। तो ये चीज़ तो इसका पैटर्न था, पैटर्न हमने समझ लिया। अब इसी पैटर्न पर इसको हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को, क्वेश्चन नंबर सिक्स के फर्स्ट पार्ट को। तो यहाँ जो हमारे पास गिवन है वो गिवन है टू एक्स प्लस वन का होल अप क्यूब। जैसे ही इसको हम ओपन करेंगे तो आप देखिए यहाँ क्या मिलेगा, टू एक्स की पावर थ्री प्लस वन की पावर थ्री प्लस आपको क्या चाहिए, यहाँ चाहिए थ्री एंड ब्रैकेट में two x and one and अंदर ब्रैकेट में क्या मिलेगा, टू एक्स प्लस वन। ये चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी। अब आप जब इसको ओपन करेंगे तो क्या मिलेगा, ये एट एक्स की पावर थ्री मिलेगा प्लस वन है प्लस तीन दूनी छः, यहाँ सिक्स एक्स आपको मिल जाएगा, सिक्स एक्स मिल जाएगा और ब्रैकेट में क्या रहेगा, टू एक्स प्लस वन रहेगा। ये चीज़ यहाँ पर रहेगी। अब आप इस ब्रैकेट को भी ओपन कर सकते हैं तो यहाँ पर मिलेगा एक्स की power three plus one plus six x, यहाँ आपको मिलेगा देखिए plus twelve x square plus six x, ये चीज़ यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब आप इसको एक पैटर्न में लिखिए, घटते हुए क्रम में लिख दीजिए। तो जब घटते हुए क्रम में आप लिखेंगे तो सबसे पहले पावर लिखेंगे एट एक्स की power three plus twelve x की पावर टू प्लस उसके बाद आप लिखेंगे सिक्स एक्स प्लस वन। तो ये पैटर्न आपका यहाँ पर बन जाता है। इसी प्रकार आप दूसरे पार्ट को सॉल्व करेंगे। जब दूसरे पार्ट को सॉल्व करेंगे तो देखिए दूसरे पार्ट में आपके पास क्या है, टू ए माइनस थ्री बी की होल क्यूब है यहाँ पर। तो यहाँ सेम पैटर्न है, यहाँ हमने बताया माइनस के टर्म्स में है। तो यहाँ जब आप इसको ओपन करेंगे तो टू ए क्यूब यहाँ क्या रहेगा, माइनस के टर्म्स में रहेगा, माइनस थ्री बी का whole up cube minus three two A and three B रहेगा और ब्रैकेट में क्या रहेगा बाहर, two A minus three B रहेगा। इसे जब आप ओपन कर देंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा, यहाँ आपको मिल जाएगा eight a cube minus twenty seven b cube मिलेगा। अब उसके बाद इन सभी को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या मिलेगा, minus eighteen a b and bracket में two a minus three b मिलेगा। आप जब इसको ओपन करेंगे तो यहाँ ओपन करने के बाद आपको क्या मिलेगा, देखिए यहाँ ओपन करने के बाद आपको मिलेगा एट ए की power three twenty seven B की power three plus thirty six, यहाँ आपको मिलेगा minus thirty six a square b plus fifty four a b square. इस प्रकार ये चीज़ ओपन हो जाएगी। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकंड पार्ट था। अब थर्ड पार्ट की हम बात करते हैं। तो थर्ड पार्ट में देखिए आपको क्या मिलेगा। यहाँ पर <clears throat> थर्ड पार्ट में आपके पास जो है उसे आप देखिए, तो यहाँ मिलेगा three by two x plus one की पावर थ्री। यहाँ भी सेम फार्मूला, वही फार्मूला यूज़ करना है हमें। तो यहाँ हम सबसे पहले लिखते हैं three x divided by two का होल अप क्यूब प्लस वन की power three plus, plus three in bracket three x divided by two and one आएगा तो वन का कोई मतलब नहीं रहेगा, सीधा आप यहाँ लिख सकते हैं three x divided by two plus one रहेगा यहाँ पर। आप इसे ओपन करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, ट्वेंटी सेवन एक्स की पावर थ्री डिवाइडेड बाई एट यहाँ मिलेगा, इस जगह पर प्लस वन रहेगा। यहाँ आप क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स डिवाइडेड बाई टू रहेगा, ब्रैकेट में three x divided by two रहेगा प्लस वन रहेगा। जब आप इसे ओपन करेंगे, जब आप इसे ओपन करेंगे तो देखिए आपको क्या मिलता है। यहाँ जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी थ्री एक्स की power three divided by eight plus twenty three x की power two divided by four plus nine x, हमने ऑर्डर में भी सीधे लिख दिया है, प्लस वन। इस प्रकार आपको आंसर इसका मिल जाएगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का ही फोर्थ पार्ट देखते हैं। तो यहाँ जो है आपके पास जो फोर्थ पार्ट आएगा उस फोर्थ पार्ट को हम यहाँ पर कंसीडर करते हैं। देखिए फोर्थ पार्ट में आपके पास जो गिवन है वो गिवन है x minus two y divided by three का होल अप क्यूब। यहाँ ही फार्मूला हम लिख देते हैं एक बार, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप देख सकते हैं। यहाँ क्या है, ए स्क्वायर, ए की पावर थ्री, बी की power three minus three a b, a minus b का होल अप, ये a minus b in a bracket, ये चीज़ आपको यहाँ मिल जाती है। तो इसी पैटर्न को जब हम फॉलो करते हैं तो यहाँ मिलता है एक्स क्यूब। देखिए यहाँ क्या मिलेगा आपको, यहाँ मिलेगा x cube minus Two y divided by three का whole up cube minus three x आएगा एंड ब्रैकेट में two y divided by three होगा, फिर अनदर ब्रैकेट में x minus two y divided by three होगा। ये चीज़ बनेगी। आप इस ब्रैकेट को जैसे ही आप ओपन करेंगे सबको तो देखिए आपको क्या मिल जाएगा। यहाँ मिलेगा आपको x की power three minus eight by twenty seven y की power three minus two x square y plus four, ये चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो ये, ये हमारा आंसर होगा। ये माइनस है यहाँ पर, ये चीज़ हमें यहाँ मिल जाएगी। तो ये चीज़ सॉल्व हो गई। क्वेश्चन नंबर आपका जो सिक्स था वो इस प्रकार सॉल्व हो जाता है। अब देखिए यहाँ सेम चीज़ अगली बताई गई कि उपयुक्त सर्वसमिकाएं प्रयोग करके निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ देखिए 99 लिखा है, यानी 99 की पावर थ्री लिखा हुआ है। तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, 100 माइनस वन की पावर थ्री लिख सकते हैं। अब वही काम करिए जो आप पहले वाले क्वेश्चन में कर चुके हैं, यानी जो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमने काम किया है वही सेम प्रोग्राम, जो सेम प्रक्रिया है, सेम फंक्शन है, वही चीज़ हम यहाँ पर अप्लाई कर लेंगे तो वही सेम चीज़ बन जाती है। आइए अब इसको हम यहाँ पर हैंडल करते हैं। देखिए तो है 99 था, तो 99 के लिए हमें यहाँ क्या करना है, देखिए तो सबसे पहले हमने लिखा 99, यानी यही तो हमें गिवन है सेवन में, तो इसको हमने क्या लिखा, हंड्रेड माइनस वन की पावर थ्री लिख दिया। अब इसको हम ओपन कर देंगे, तो जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ क्या मिलेगा, हंड्रेड की पावर थ्री माइनस वन की power three minus three multiplied by hundred multiplied by one and hundred minus one, ये चीज़ यहाँ पर मिल जाएगी। अब जब इसको आप ओपन करेंगे तो यहाँ सिक्स जीरो आपको मिलेंगे, माइनस वन मिलेगा, यहाँ आपको थ्री हंड्रेड मिलेगा और मल्टीप्लाइड बाई नाइन्टी नाइन मिलेगा। ये चीज़ यहाँ पर हो जाती है। अब जैसे ही आप यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा, यहाँ तो आपके पास ये सिक्स जीरो है, माइनस वन है, यहाँ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven and twenty nine, तो यहाँ ट्वेंटी नाइन सेवन ये हो गया और दो आपके ज़ीरो हो गए।
इसमें जब आप ऐड करेंगे और लाके इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जब ऐसा कुछ करेंगे तो आपको आंसर जो मिलेगा वो आंसर मिलेगा, पहले आप उसमें ऐड कर लीजिए वन, और वन ऐड करने के बाद जब आप करेंगे तो देखिए क्या एक हम स्टेप सॉल्व कर देते हैं, आप समझिए यहाँ two two four and six minus, यहाँ जब आप ऐड करेंगे तो यहाँ twenty nine seven zero one मिलेगा। आप जब इसको घटाएंगे इसमें से तो आपको मिलेगा nine seven zero two nine nine, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार आप अगला पार्ट देखेंगे तो अगले पार्ट में आपको क्या दिया गया है, वहाँ वन ज़ीरो टू की पावर थ्री दिया गया है। तो यहाँ आप क्या कर सकते हैं, one zero hundred plus two, वहाँ माइनस लगा रहे थे, यहाँ प्लस टू का आप फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ आप क्या लिखेंगे, हंड्रेड की पावर थ्री प्लस टू की power three plus three A B, तो यानी three multiplied by hundred multiplied by two multiplied by one hundred और प्लस का टू। आप यहाँ क्या लिखेंगे, सिक्स जीरो आएंगे आपके, देखिए two two six zero plus eight आएगा, प्लस तीन दूनी छः प्लस छः सौ आएगा यहाँ पर, और यहाँ वन ज़ीरो टू होगा। आप, आप सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिए और ऐड कर दीजिए। आप जैसे ही मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे तो आप देखिए क्या मिलेगा यहाँ पर, यहाँ मिलेगा आपको one double zero double zero and double zero plus eight plus six one two double zero. आप सबको ऐड कर देंगे तो यहाँ one zero six one two zero eight answer आपको मिल जाएगा। सर्वसमिका जो लगेगी वो ए प्लस बी का होल क्यूब की सर्वसमिका जो है लगेगी, अप्लाई होगी। इसी तरीके से इसी का पार्ट है नाइन हंड्रेड नाइन्टी एट, यानी नाइन हंड्रेड नाइन्टी एट की पावर थ्री है यहाँ पर। तो देखिए इसको हम कैसे अप्लाई करेंगे, यहाँ आप थाउजेंड लीजिए, माइनस टू कर दीजिए की पावर थ्री हो जाएगी। अब यहाँ आपको अप्लाई करना है तो यहाँ क्या लिखेंगे, थाउजेंड के पावर थ्री माइनस टू के power three minus three multiplied by thousand multiplied by two, यानी थाउजेंड माइनस टू, ये चीज़ आप यहाँ लिखेंगे। यहाँ आप लिखेंगे थाउजेंड, फिर थाउजेंड और फिर थाउजेंड, यानी नाइन ज़ीरो होंगे, माइनस एट होगा, सिक्स होगा, यहाँ सिक्स थाउजेंड होगा और यहाँ मल्टीप्लाई होगा नाइन हंड्रेड नाइन्टी एट से। इस प्रकार लिखेंगे, आप सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉल्व कर लेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा। यहाँ पर सीधा हम लिखते हैं इस जगह पर, तो यहाँ हम सीधा लिखेंगे तो यहाँ देखिए यहाँ नाइन ज़ीरो है, माइनस एट है, उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा five nine double eight double zero zero and zero. ये चीज़ आपको यहाँ मिल जाएगी। आप सबको हल कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे तो आंसर फाइनली मिलेगा one four zero one one nine nine two. ये चीज़ यहाँ मिल जाएगी। इस प्रकार ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो आइए क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवन था वो सॉल्व हो जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया प्रत्येक का गुणनखंड कीजिए। तो यहाँ जो पैटर्न था इसके पहले आप एक क्वेश्चन देख चुके हैं, जो क्वेश्चन नंबर सेकंड था, जो क्वेश्चन नंबर फाइव था, I think question number five में जो आपने किया है वही क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमें करना है। गुणनखंड जो करना है बिल्कुल हूबहू वही क्वेश्चन सेम पैटर्न पे हमें सॉल्व करना है क्वेश्चन नंबर जो है फाइव की तरह। तो यहाँ जो चीज़ें हैं दी गई हैं देखिए उनको, ए की पावर थ्री, बी की power three plus twelve A square B plus six A B square, ये पैटर्न हमें यहाँ पर प्रोवाइड कराया गया है। तो देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे सबसे पहले। तो यहाँ देखिए क्या मिलता है हमें, तो यहाँ, यहाँ जो हमें मिलेगा वो हमें दिया गया है एट ए की पावर थ्री प्लस बी की power three plus twelve A square plus B six A B square, ये चीज़ हमें दी गई है। इसको हम क्या करेंगे, इसको हम पहले सर्वसमिका के रूप में लिखने की कोशिश करते हैं। तो देखिए टू ए की पावर थ्री हमने लिखा प्लस बी की पावर थ्री लिखा। अब देखिए यहाँ सिक्स ए जो है क्या हो सकता है, टू ए प्लस बी है, यानी हमको ब्रैकेट में टू ए प्लस बी को रखना है, जो है टू ए प्लस बी रहेगा। तो इसके अलावा हमें क्या कॉमन मिल जाएगा, इसके अलावा हमें कॉमन मिलेगा, देखिए यहाँ से थ्री बाहर ले लें पहले, क्योंकि थ्री ए बी होता है, ए हमारे पास क्या है टू ए है, फिर क्या है बी है, इतनी चीज़ बन गई। और उसके अलावा क्या मिलेगा ए बी, यानी टू ए plus B. आप देखिए ये ओपन करेंगे तो आपको जो ऊपर लिखा हुआ है सेम वही चीज़ मिल जाएगी। तो ये चीज़ हमारी यहाँ बनती है। ये किसके बराबर होता है, ये होगा टू ए प्लस बी का होल अप क्यूब के बराबर होगा। यानी इस पैटर्न में हम इसे आसानी से लिख सकते हैं। आइए इसके अगले पैटर्न की तरफ चलते हैं। अगला पैटर्न जो हमारे पास है इसमें एट ए से ही शुरुआत है, लेकिन माइनस बी की power three minus twelve A square B plus six A B square है। सेम है, सेम सवाल है, बस केवल चिन्हों का फर्क है यहाँ पर। तो यहाँ क्या मिलेगा आपको, टू ए की पावर थ्री मिल जाएगी, माइनस यहाँ जाएगा, यहाँ बी की पावर थ्री मिल जाएगी, माइनस थ्री होगा यहाँ पर, माइनस थ्री होगा, और यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, टू ए मिलेगा और यहाँ पर बी मिलेगा, इस ब्रैकेट में टू ए माइनस बी मिलेगा। ये चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो आप जानिए, देखिए टू ए माइनस बी का होल अप इस क्यूब यहाँ पर आपको आंसर मिल जाएगा। इसी प्रकार आप क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर जो इसका थर्ड पार्ट है उसमें क्या लिखा हुआ है, twenty seven minus one twenty five A की power three minus one three five A plus two two five A square, ये चीज़ मिलती है। देखिए इसको हम क्या लिखेंगे, यहाँ तो थ्री की पावर थ्री लिख सकते हैं ट्वेंटी सेवन के लिए, यहाँ फाइव ए की पावर थ्री, तो A square A cube minus B cube बन गया। यहाँ हमने थ्री लिखा और जैसे ही थ्री लिखा तो यहाँ क्या बनेगा, देखिए इस जगह पर यहाँ हमें जो मिलेगा, यहाँ हमने थ्री लिखा तो ये थ्री मल्टीप्लाइड बाई थ्री रहेगा और ये फाइव ए रहेगा और ब्रैकेट में थ्री माइनस फाइव ए रहेगा। ये चीज़ यहाँ पर बन जाएगी। ये कुछ ऐसी यहाँ पर ऐसा पैटर्न बन के तैयार होगा। तो इसको हम क्या लिख देंगे, थ्री माइनस फाइव ए की पावर थ्री हम यहाँ लिख देंगे, तो ये चीज़ हो जाएगी। अब देखिए सॉल्व हो गया हमारा। अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। अगला पार्ट जो हमारा फोर्थ पार्ट है इसका, इसके फोर्थ पार्ट में आप देखिए सिक्सटी फोर जो आपको मिलेगा वो क्या मिल रहा है, यहाँ, यहाँ क्या मिलेगा, सिक्सटी फोर मिला, सिक्सटी फोर ए की पावर थ्री मिला, माइनस ट्वेंटी सेवन बी के power three minus one four four A square B मिला, प्लस आपको मिला one zero eight, one zero eight A B.
ए बी स्क्वायर मिला। देखिए अब इसको हम फॉलो करेंगे, चौंसठ का लिखेंगे, लिखेंगे फोर ए की पावर थ्री माइनस थ्री बी की पावर थ्री माइनस आपको क्या मिलेगा, यहाँ मिलेगा आपको थ्री और मिलेगा फोर ए मिलेगा और यहाँ मिलेगा थ्री बी मिलेगा। अगले वाले में four A minus three B मिले, आप इसको लिख देंगे four A minus three B की पावर थ्री, ये हमारा बन जाएगा। इसी तरीके से आप चलिए आपका जो फिफ्थ पार्ट है यहाँ पर ट्वेंटी सेवन, आप लोग कमेंट करिए, लिखा करिए कि कैसा वीडियो लगा, ये भी आप लिखिए। देखिए सवाल हमारा है two one six minus nine by two P square plus P by four, ये चीज़ हमारे पास है। अब देखिए सबसे पहले वाले पैटर्न को हम क्या लिखेंगे, थ्री पी के पावर थ्री माइनस ये होता है सिक्स का, तो यहाँ लिखेंगे वन बाई सिक्स के पावर थ्री माइनस थ्री बाहर आ गया, मल्टीप्लाइड बाई थ्री पी हो जाएगा and multiplied by one six हो जाएगा, थ्री पी हो जाएगा माइनस वन बाई सिक्स हो जाएगा। तो इसे हम जब क्या लिखेंगे, थ्री पी लिखेंगे माइनस वन बाई सिक्स की पावर थ्री लिख देंगे। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सवालों के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।